Hello friends, आज इस वीडियो में मैं आपको DPS DAE recruitment 2023 की सारी अपडेट्स देने वाली हूँ। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें मैं आपको सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, वैकेंसी डिटेल सब कुछ बताने वाली हूँ। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये जो रिक्रूटमेंट बोर्ड है वो है Directorate of Purchase and Stores and Department of Atomic Energy DAE। और इसका जो पोस्ट नेम है वो है junior purchase assistant and junior store keeper. और टोटल इसके लिए वैकेंसी 65 पोस्ट के लिए निकाली गई है। और इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है डेट, स्टार्टिंग डेट है 22/4/2023 से 15/5/2023। 22 अप्रैल से एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं आप और 15 मई तक एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की डेट रखी गई है। और जॉब लोकेशन इसका ऑल ओवर इंडिया रहने वाला है। और ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जाके आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग डेट इसकी 22 अप्रैल 2023 है और लास्ट डेट एप्लीकेशन का 15 मई 2023 है। और लेवल 1 और लेवल 2 का examination second week of June 2023 तक हो सकता है। अब इसके वैकेंसी डिटेल को जान लेते हैं। तो SC category वालों के लिए टोटल वैकेंसी है 23, OBC के लिए है 8 वैकेंसी, EWS के लिए है 22 वैकेंसी और जनरल वालों के लिए 12 है पोस्ट वैकेंसी, यानी टोटल 65 वैकेंसी निकली है। और इसका जो एज होना चाहिए तो मिनिमम एज कैंडिडेट की 18 इयर्स और मैक्सिमम एज 27 इयर्स होनी चाहिए। और एज रिलैक्सेशन की बात करें तो SC category वालों को 5 इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, OBC वालों को 3 इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, PWBD unreserved वाले जो हैं कैंडिडेट उनके लिए 10 इयर्स का एज रिलैक्सेशन है, PWBD OBC वालों को 13 ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलेगा और PWBD SC वाले को 15 इयर्स का मिलेगा एज रिलैक्सेशन। और एक्स सर्विसमैन वालों को 3 years after deduction of the military service rendered from the actual age as on the closing date. Means अगर कोई व्यक्ति फौज में था तो उसके नौकरी छोड़ने के 3 साल बाद तक भी वो इस परीक्षा में बैठ सकता है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो कैंडिडेट को ग्रेजुएट होना चाहिए साइंस में विथ 60% मार्क्स, 60% मार्क्स मिनिमम आना चाहिए उनको, या फिर ग्रेजुएट होना चाहिए उनको with commerce subject with 60% marks, या फिर डिप्लोमा होना चाहिए उनका mechanical engineering, electrical engineering, electronics में या फिर कंप्यूटर साइंस में, उसमें भी उनका मिनिमम मार्क्स 60% आना चाहिए। इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है तो सबसे पहले आपका लेवल 1 का रिटन एग्जाम होगा जिसमें कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। लेवल 2 का रिटन एग्जाम जिसमें सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन आपका लिया जाएगा। और application fees for general, OBC and EWS 200 rupees है and for SC, ST, PWD and जितनी भी फीमेल कैंडिडेट्स हैं किसी भी कैटेगरी की उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं रखा गया है। और इसका अप्लाई करने का जो मोड है वो ऑनलाइन ही रहेगा, ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके वेबसाइट पे जाके आप एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। ओके, तो और भी जॉब अपडेट्स के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.